हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अक्साही चिन पर मैंने अपते बहुत सी वीडियोज बनाई है लेकिन ये वीडियो थोड़ी खास होने वाली है इस वीडियो में हम जानेंगे कि 1962 की लड़ाई में जीत मिलने के बाद अरुनाचल के तवांग जिले और अक्साही चिन पर कबजा बनाने के बाद भी चीन ने अक्साही चिन को अपने पास रखकर अरुनाचल प्रदेश को भारत को क्यों सौब दिया लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर इस बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है कि 1962 में हिंदी चीनी भाई-भाई के नारों के बीच चीन ने भारत पर दो तरब से हमला कर दिया था ये दो जगें थी जमू कश्मीर का लदाक और अरुनाचल प्रदेश और चीन को इस युद में एक तरफा जीत मिली थी और नतीजा जमू कश्मीर के लदाक और अरुनाचल के तवांग को चीन जीत चुका था लेकिन उसने तवांग जीले को वापस कर सीज फायर गोशित कर दिया अब ऐसा क्यूं? अक्साई चीन 38,000 स्क्वेर मिल में फैला है और अरुनाचल 90,000 स्क्वेर मिल में फैला है अक्साई चीन बहुत उचाई पर बसा एक बंजर इलाका है जहां पर एक घांस तक नहीं होती वहीं अरुनाचल एक काफी बहतरीन राजे है ये कम उचाई पर बसा है और यहां की जमीन भी काफी उप जाओ है फिर भी चीन ने अकसे ही चीन को अपने पास रखा अगर चीन ऐसा ना करते हुए अरुनाचल पर कबज़ा बनाए रखता तो भविश्व में भारत की सेना अरुनाचल को चीन से वापस ले सकती थी ऐसा इसलिए क्योंकि अरुनाचल पूरे भारत से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है भारत की सेना बड़ी आसानी से वहाँ पहुँच सकती है तो वहीं अरुनाचल का इलाका चीन के में लैंड से कटा हुआ है अरुनाचल और चीन के विच तिबबत आ जाती है जहां के हाल बात चीन की सेना के लिए बिल्कुल सही नहीं है अक सही चीन पर कबज़ा बनाई रखने का एक कारण और था कि यहां से देश की राजधाने दिल्ली काफी नजदीक थी और भविस्व में भाराचीन यूद के हालात में चीन दिल्ली पर काफी असानी से हमला कर सकता था अब स सीधे किसी देश की राजधानी पर हमला करना सामने वाले देश के लिए बड़ी बात होती है तो दोस्तों यह चीन के द्वारा आक सही चीन पर कबज़ा बनाई रखने के कुछ कारण थे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना आगे शेयर क ना हम फिर मिलेंगे कैसे ही नई वीडियो के साथ